Hello friends, welcome back to my channel. तो इस सीरीज के लास्ट एपिसोड की तरफ बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से एक बार फिर से रिक्वेस्ट करना चाहूंगी, आप में से जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी जल्दी से सब्सक्राइब कर ले ताकि आप अपनी मनपसंद की वीडियोस देख सके। बढ़ते हैं अब हमारे एपिसोड की तरफ। एपिसोड के स्टार्ट में हमें दिखाया जाता है कि शन की असलियत जानने के बाद यू गुस्से में उससे मिलने के लिए आती है। यनयंग और चेंगमू को बाहर रुकने के लिए कहा, ये कहकर के पहले मैं उससे अकेले में बात करना चाहूंगी। अंदर जाके तो पहले उसे जोरदार चपेट मारी कि अगर तुम्हें मुझसे कोई मसला है तो मेरे भाई को डिग्रेड करने का क्या मतलब। मिस्टर शन बोला क्योंकि वो एक बर्डन ही है, अगर ना होता तो तुम मुझसे ब्रेकअप ही ना करती। यू ने उसे वार्न किया कि खबरदार अगर मेरे भाई को बर्डन कहा तो, मैंने तो पहले भी तुम्हें दिल से प्यार किया था, पर मुझे क्या पता था कि तुम मेरे भाई को ऐसे ट्रीट करोगे। यहाँ वो फिर से यू को फोर्स करने लगा, उसे बताता है कि यन यंग को छोड़कर मेरी लाइफ में वापस आ जाओ, मैं तुमसे वादा करता हूँ सब कुछ ठीक कर दूंगा। अब उन दोनों से भी मजीद बाहर नहीं रहा गया और अंदर आकर चेंगमू ने इसे जोर से हिट किया। यूं बोली कि मुझे तो तुम्हें देखने से भी नफरत हो गई है, ये कहकर उन दोनों के साथ वापस चली गई। नेक्स्ट सीन किन फाई पर आता है जिसने सोशल मीडिया पर सबसे माफी मांग ली कि मुझे चेंगमू के मेंटल इलनेस के बारे में ऐसे रूमर्स नहीं फैलाने चाहिए थे, जो भी था वो उसका पर्सनल मैटर है और मैं अपनी इस गलती की वजह से अपना अकाउंट डीएक्टिवेट कर रहा हूँ। सुनन को तो देखकर काफी ज्यादा खुशी हुई, कहने लगा कि ऐसे लोगों को हमेशा के लिए इंटरनेट से डिसअपियर हो जाना चाहिए, अगर मेरे हाथों लगता तो देखना मैं इसके साथ क्या करता। दूसरी तरफ सिहान ने चेंगमू को बताया कि जब तुम डिसअपियर हो गए थे तो मेरे पेरेंट्स ने मुझे तुम्हें डांटने से मना कर दिया था, बल्कि उन्होंने बताया कि मैं तुम्हें कंफर्ट करूं। उसे भी ये जानकर खुशी हुई कि सिहान के पेरेंट्स को मेरे मेंटल इलनेस से कोई फर्क नहीं पड़ा। साथ ही उन्होंने चेंगमू के लिए एक वीडियो मैसेज भी भेजा था जिसमें उन्होंने बताया था कि हम पहले से ही चेंगमू के मेंटल इलनेस के बारे में जानते थे, लेकिन इस बात का इंतजार कर रहे थे कि तुम दोनों हमें खुद बताओ और हम अपने प्यारे बेटे को कभी भी इस बात से जज नहीं करेंगे। आज से हमें भी अपने पेरेंट्स की तरह समझो और फ्यूचर में जब तुम्हारा दिल चाहे हमें विजिट करने के लिए आ जाना। फाइनली चेंगमू को वो कंप्लीट फैमिली मिल गई जिसके लिए वो हमेशा तरसा है। सिहन बोली कि अगर तुम चाहो तो मैं भी तुम्हारे साथ हमेशा के लिए रह सकती हूँ, यानी कि वो भी अब अपने रिलेशनशिप को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाहती थी और जाहिर सी बात है कि चेंगमू भी यही चाहता था। इसके बाद उन दोनों की किस होती है और अपनी फर्स्ट नाइट एक साथ स्पेंड की। फिर रात में जब चेंगमू सो चुका था तो सिहन ने लाइट बंद कर दी और जब उसे जाग आई तो इसने उसे डरने से मना कर दिया, उसे ये कहकर कि मैं तुम्हारे पास हूँ। इस तरह आज पहली बार चेंगमू को अंधेरे से भी डर नहीं लगा। नेक्स्ट सीन में यू को दिखाया गया जिसकी तबीयत अचानक से खराब हो जाती है, पर यनयंग को ख्याल आया कि कहीं इसकी तबीयत अचानक से खराब होने का मतलब ये तो नहीं कि मैं डैड बनने वाला हूँ। और इसके बाद हम देखते हैं कि उसका ये ख्याल सच साबित हो गया था, जबकि यू तो इस वजह से काफी ज्यादा परेशान थी कि मैं भी इसके लिए रेडी नहीं हूँ। बट यनयंग उसे अपने प्रॉपर्टी पेपर्स बैंक कार्ड देते हुए कहने लगा लेकिन मैं तुमसे शादी करने के लिए रेडी हूँ। उसे बताया कि क्या तुम्हें नजर नहीं आता कि तुम्हें पहली नजर देखने के बाद ही मैं तुम्हारे पीछे पागल हूँ, और यू को भी उसकी ये बातें अच्छी लगी। वो भी शादी करने के लिए मान जाती है और यहाँ से इन दोनों की लाइफ के हैप्पी मोमेंट स्टार्ट हुए। नेक्स्ट सीन में चेंगमू ने अपने पेरेंट्स की पिक्चर वापस लाकर अपनी पिक्चर के पास रख दी और यहाँ सिहान ने उसके लिए मजे मजे का ब्रेकफास्ट बनाया था।
उसे टेस्ट कराने के बाद पूछती है कि तुम्हें कैसा लगा और हंड्रेड में से मुझे कितने मार्क्स दोगे। जबकि चेंगमू ने तो पहले से पार्सल के बॉक्सेस देख लिए थे, कहने लगा मैं तुम्हें हंड्रेड मार्क्स देता हूँ, लेकिन अगली बार याद से ये डब्बे भी छुपा लेना। और सिहन उसे हक करते हुए बोली कि अब तो बहुत देर हो चुकी, कुकिंग ना आने की वजह से तुम मुझे रिजेक्ट नहीं कर सकते। इसके बाद वो सिहन के साथ सोल डेजर्ट जाता है और वहाँ भी सभी से देखकर काफी ज्यादा खुश हो गया। आखिर वो इतने दिनों से शॉप पर नहीं आया था, लेकिन आज चेंगमू अपने व्यूवर्स के साथ लाइव स्ट्रीमिंग करने वाला था क्योंकि वो उन्हें कुछ बताना चाहता है। इसके बाद हमें उसे लाइव स्ट्रीमिंग करते हुए दिखाया गया, जहां उसने पहले तो अपना इंट्रोडक्शन करवाया, बताया कि शायद तुम लोगों की नजर में मेरी कई सारी आइडेंटिटीज है, एक इरिटेटिंग मैनेजर, एक अनोइंग बॉयफ्रेंड। आज मैं अपनी एक और आइडेंटिटी भी ऐड करना चाहूंगा कि मैं मेंटल इलनेस का पेशेंट हूँ। इसकी वजह से मुझे अपनी लाइफ में काफी कुछ झेलना पड़ा और मुझे याद है जब मैं थर्टीन इयर्स की एज में पहली बार अपने टीचर से मिला, उन्होंने मुझे अपनी तरह के कई लोगों से मिलवाया, मुझे मोटिवेट किया कि लाइफ सिर्फ यहीं पर आकर खत्म नहीं हो जाती। मेरे साथ साथ उन्होंने और भी कई मेंटल पेशेंट्स को बेक करना सिखाया और उन्हें लाइफ जीने का एक और मौका दिया। मैं भी आप सबको यही बताना चाहता हूँ कि मेंटल इलनेस का मतलब ये नहीं कि उस इंसान की लाइफ खत्म कर दी जाए। आज से मैं अनाउंस करता हूँ कि मैं भी अपनी शॉप में मेंटल इलनेस के पेशेंट को एज एम्प्लॉय हायर करूंगा ताकि मैं उन्हें जिंदगी जीने का तरीका बता सकूं। लीमिंग को भी उसकी ये स्पीच सुनकर काफी ज्यादा इंप्रेसिव लगा और यहाँ यंग को भी यकीन नहीं आता कि हमारा छोटू कभी इतना बड़ा हो गया। यू ने भी उसे थैंक यू कहा कि तुमने हमेशा मेरा साथ दिया और बदले में यंग ने हमेशा के लिए उसका प्यार मांगा। उसे वो रिंग भी पहना दी जो उसने काफी टाइम से ले रखी थी, पर पहले यू इसको पहनने के लिए राजी नहीं थी। दोनों ने ही बहुत जल्दी शादी करने का फैसला कर लिया था। यहाँ चेंगमू अपना एक नया प्रोडक्ट बनाता है और सिहन उसके लिए आर्टिकल लिख रही थी। मजीद उसके लिए खुशी की बात ये थी कि आज उसके वन मिलियन सब्सक्राइबर्स पूरे हो गए, जो कि उसकी बड़ी ख्वाहिश थी। एक बार फिर से उनका शो पहले की तरह अच्छे से चलने लगा, जबकि चेंगमू उसे अपने पार्टनर्स पर छोड़कर खुद सिहन के साथ डेट पर चला गया। सुनन बोला कि ये तो हमारे साथ नाइंसाफी हुई और बई ने बताया कि बॉस ने उन सब के लिए हॉलीडे अनाउंस कर दिया है जो कि रिलेशनशिप में है। अब तो बेचारे सुनन का दिल और भी टूट गया कि पता नहीं कभी ये दिन मैं भी देख पाऊंगा या नहीं। नेक्स्ट सीन हमारे नए कपल पर आता है, जहां हांजी उसे कह रही थी कि तुम मुझे नहीं देखना चाहते थे ना, अब तुम मुझे कभी भी नहीं देख पाओगे, बिकॉज मैं अब्रोड जा रही हूँ क्योंकि मेरा नया सेमेस्टर स्टार्ट हो गया। और यहाँ जियान तो अभी भी पैसों की ही बात कर रहा था कि मैं तुम्हें कैसे लौटाऊंगा। हांजी इस बात पर गुस्सा हो गई, वहां से जाने लगी, पर जियान बोला कि मेरी पूरी बात तो सुन लो, पहले ये बताओ कि तुम वहां से वापस कब आओगी। जब हांजी ने बताया कि मैं अगले साल क्रिसमस पर ही आ सकूंगी तो जियान ने बताया कि तब तक मैं तुम्हारे सारे पैसे लौटा चुका हूँ, प्लीज जब वापस आओ तो मेरी गर्लफ्रेंड बनकर आना। और यहाँ इसकी खुशी का तो कोई ठिकाना ही नहीं था।
कहने लगी कि जब तक मैं यहाँ नहीं हूँ, खबरदार जो तुमने दूसरी लड़कियों के साथ फ्लर्ट किया, और मैं भी वहाँ रहकर खुद को तुम्हारे लिए सेफ रखूंगी। जियान भी हंसते हुए कहने लगा कि मेरे पास टाइम ही कब होता है लड़कियों से फ्लर्ट करने का, तुमने देखा नहीं मैं कितना ज्यादा बिजी रहता हूँ। इसके बाद चैंगमू को दिखाया गया जो सिहन को डेट पर वहाँ लेकर आया था जहाँ वो दोनों पहली बार मिले थे, बिकॉज उसे ये जगह सबसे ज्यादा पीसफुल लगती है और सिहन को भी उसके साथ यहाँ टाइम स्पेंड करना अच्छा लगा। After that Sihan fire sparkles blow up करना चाहती थी और चैंगमू तो जैसे पहले से ही उसकी ये ख्वाहिश जानता था, उसे स्पार्कल्स ब्लो अप करके दी और दोनों ही काफी ज्यादा खुश लग रहे थे। यहाँ से इन दोनों की लाइफ के हैप्पी मोमेंट्स भी स्टार्ट हो जाते हैं। दोनों ने अपनी रात यहीं स्पेंड की और अगली सुबह राइजिंग सन के सामने चैंगमू ने उसे शादी के लिए प्रपोज कर दिया। बताया कि क्या तुम लीगली मेरी रिलेशनशिप में आना चाहोगी, आई मीन कि मुझसे शादी करके मेरी फैमिली का हिस्सा बनना चाहोगी। सिहन ने भी हमेशा के लिए उसकी फैमिली बनने का वादा कर लिया और दोनों ही निकलते हुए सूरज के सामने अपनी ऑफिशियल किस करने लगे। आज इन दोनों की लाइफ की एक नई सुबह थी और इसके बाद हमें एक साल के बाद का सीन दिखाया गया, जहां सुनन कह रहा था कि यार एक साल गुजर गया है, सब कुछ बदल गया, सबकी लाइफ बदल गई, बस हम दोनों वैसे के वैसे सिंगल ही रहे। इस पर निन बोला कि क्या बॉस ने तुम्हें डेजर्ट बनाना नहीं सिखाया, क्या उसने हम दोनों को नई ब्रांच का मैनेजर नहीं बनाया? अगर इतना कुछ हमारी लाइफ में बदल गया है तो फिर तुम कैसे कह सकते हो कि हम दोनों वही के वही रह गए। जियान भी आकर इन्हें मुबारकबाद देता है कि तुम दोनों तो अब हमेशा के लिए एक साथ ही रहने वाले हो और बई ने इनको वार्न किया कि खबरदार अगर नए एम्प्लॉयज को टॉर्चर किया तो। और मजे की बात यह थी कि हांजी भी एक साल के बाद वापस आ गई है जियान की गर्लफ्रेंड बनकर। ये सब जियान के लिए भी काफी ज्यादा खुश थे और बई ने सुनन को बताया कि अगर तुम भी वेकेशन पर जाना चाहते हो तो जल्दी जल्दी से अपने लिए गर्लफ्रेंड ढूंढ लो। वही बॉस भी अपनी वाइफ का हाथ पकड़कर उसे ले आया और सुनन उसका मजाक उड़ाने लगा कि बॉस अब तो आप अपनी वाइफ को भी हर जगह अपने साथ लेकर जाते हैं। इस पर चंगमू ने भी उसे अपनी भाभी को परेशान करने के लिए मना किया, उसे ये कहकर कि तुम्हें हिट कर देगी। इसके बाद हम देखते हैं कि हमारा रुई वापस आ गया, कहने लगा कि मेरे मॉम डैड ने फिर से लड़ाई कर ली, कितने इम्मी चोर है वो दोनों, क्या मैं हमेशा के लिए अपनी आंटी और अपने अंकल इन लॉ के साथ रह सकता हूँ? जबकि उन दोनों को तो रुई हमेशा के लिए अपने पास ही चाहिए था, वो भी रुई को देखकर काफी ज्यादा खुश हो जाते हैं। चैंगमू ने उसे उठा लिया और सबकी लाइफ अब हैप्पी हो चुकी थी। इसी के साथ हमारी इस सीरीज की हैप्पी हैप्पी एंडिंग हुई।